pakistan अपना नेशनल डे दिल्ली में मनाने वाला है। ठीक सुना आपने, pakistan अपना नेशनल डे, राष्ट्रीय दिवस दिल्ली में मनाएगा इस बार। इसके पीछे की कहानी क्या है, मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। नमस्ते, मैं राशिद। 23 मार्च को pakistan का नेशनल डे होता है। इस दिन दिल्ली में ये नेशनल डे मनाने का प्लान pakistan ने किया है। क्या प्रोग्राम है ये तो उच्चायोग बहुत जल्दी, पाकिस्तानी उच्चायोग बहुत जल्दी शेयर करेगा। लेकिन pakistan में shahbazsharif की सरकार बनी, नए निज़ाम शहबाज बन चुके हैं, इमरान खान जेल के अंदर हैं, शहबाज के साथ बिलावल भी सरकार में हैं, आसिफ अली जरदारी कुछ दिन के बाद में राष्ट्रपति बन जाएंगे, इस तरह की उम्मीद है। जनरल असीम मुनीर अभी भी खामोश हैं, या यूं कहें कि तूफान से पहले की खामोशी है। ये pakistan के हालात हैं। लेकिन अब नेशनल डे की कहानी क्या है pakistan की और क्यों दिल्ली में मनाया जा रहा है, इसकी एक एक खबर आप समझिए। पिछले 4 साल से pakistan का नेशनल डे दिल्ली में नहीं मनाया गया और पिछले 4 साल में जो pakistan ने चूंकि अपने राजदूत वापस बुला लिए थे, जिस तरह का तनाव डिप्लोमेसी में pakistan और इंडिया की डिप्लोमेसी के बीच में हुआ उसके बाद, लेकिन ये क्यों मनाया जाता है नेशनल डे? दरअसल 23 मार्च 1940 को pakistan ने और pakistan को लेकर के मुस्लिम लीग ने एक प्रस्ताव रखा। 22 से 24 मार्च 1940 एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई, एक बहुत बड़ी मीटिंग हुई लाहौर में। ये मीटिंग हुई और लाहौर में ही मुस्लिम लीग की तरफ से, मुस्लिम लीग यानी मोहम्मद अली जिन्ना की मुस्लिम लीग, उसने ये प्रस्ताव रखा कि एक अलग मुल्क बनना चाहिए। तब pakistan नाम नहीं दिया गया था। मोहम्मद अली जिन्ना जो pakistan के कायदे आज़म कहे जाते हैं, मोहम्मद अली जिन्ना का मानना जानते हैं क्या था? मोहम्मद अली जिन्ना को ये लगता था कि अगर हिंदू और मुस्लिम की संस्कृति एक नहीं है, सांस्कृतिक विरासत एक नहीं है, उनका धर्म एक जैसा नहीं है, उनकी परंपराएं रीति रिवाज एक जैसा नहीं है, उनके रिचुअल्स किन्हीं भी मायनों में एक जैसे नहीं लगते, तो आने वाले वक्त में उनके बीच टेंशन्स बहुत ज़्यादा रेज हो सकती है। और यहीं से मोहम्मद अली जिन्ना ने 1940 में ही नींव रख दी एक अलग मुल्क की, उत्तर पश्चिम जो भारत का क्षेत्र था उसे डिवाइड करने की नींव। 22 से 24 मार्च तक 1940 में ये कॉन्फ्रेंस चली और 23 मार्च को ये प्रस्ताव रखा गया। 24 मार्च को प्रस्ताव पर मुहर भी मुस्लिम लीग की तरफ से लगा दी गई अलग मुस्लिम मुल्क की। बस उसी दिन को याद करते हुए नेशनल डे मनाया जाता है। लेकिन हाँ, एक और भी बात है, pakistan का जो संविधान है ना, वो 23 मार्च 1956 को लागू हुआ और इसकी याद में भी नेशनल डे pakistan में मनाया जाता है। लेकिन इस बार नेशनल डे दिल्ली में मनाया जाएगा और दिल्ली में मनाए जाने के पीछे की जो कहानी है उसके ज़रिए हम आपको ये बताएं, जैसा मैंने कहा कि पिछले 4 साल में कोई भी डिप्लोमेट अभी हिंदुस्तान में नहीं है, लिहाजा पिछले 4 साल से दिल्ली में तो नहीं मनाया गया। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि pakistan अपने नेशनल डे को लेकर के उच्चायोग में बड़ी तैयारियां कर ज़रूर रहा है। नेशनल डे को लेकर कुछ और भी कहानियां हैं। कहते हैं कि मोहम्मद अली जिन्ना को ये लगता था कि उनकी सियासत नहीं चल सकती, उनकी मुस्लिम तुष्टिकरण वाली सियासत नहीं चल सकती या उनकी डिवीजन पॉलिटिक्स नहीं चल सकती जब तक अलग मुस्लिम राष्ट्र बनाया ना जाए। उन्हें समझ में आ गया था कि भारत आज़ाद होगा, जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बन सकते हैं, कांग्रेस का कोई पीएम बनेगा। कायदे आज़म, pakistan के कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को ये लगने लगा कि उनकी सियासत के सामने तो फुल स्टॉप लग जाएगा, लिहाजा क्यों ना ज़मीन बांटने की बात कर दी जाए। ज़मीन बांटने की बात कुछ ऐसी रही कि भारत pakistan के बीच, कहते हैं कि दुश्मनी के जो बीज हैं इसी दिन पनपे और इसी दिन बोए गए थे। हालांकि pakistan इसी दिन को यानी 23 मार्च के दिन को अपना नेशनल डे मनाता है। इस बार दिल्ली में मनाने की तैयारी है। नमस्ते।